तो काई जैसे कि आपने पिछले एपिसोड में देखा थे कि हम लोग गये थे अपनी सीक्रेट बेस पर एंड बहां पर जो जनरल बगएर था उसने मुझे बताया था कि भाई एक यूएफो क्रैस हुआ है मतलब कि उनके साफ से क्रैस हुआ है एक लोकेशन पर जो कि हम लोग से और इसलिए क्योंकि जो एस्ट्रोन ओर था जो कि इस पेस में होते हैं तो भाई उसने एक चीज़ कंफर्म करें कि उन्हें एक चीज आती हुई दिखी जो कि आर्थ की तरफ के लिए आ रही थी लेकिन भाई वह एक अन्नोन था मतलब कि जो अन्नोन आपजेक्ट्स होते जो कि फ्लाइ करते हैं तो उनको हम बोलते है यूएफो ठीक है तो भाई उसको भाही लगता है कि आइचिंग को यूएफो एंफ़ अन्नोन को एक लोकिसन दिये वह एक विलेज की लेकिन उस विलेज की जादा खालो तो रखी है कुछ कहने की नहीं कि लोग काफ जादा ख तेन भाई हम लोग को दिक्कत हो सकते हैं, फिलाल तो हम लोग लेंगे एक छोटा था सौट करड़, कि अम लोग रोड जाएंगे, तो जैर्ट से वाद सब की नजरों में भी आ सकते हैं, पतलब की जर्नल साप का था, जो साइंटिस्ट था उसने भी साप का था, कि बिना किसी जर्षों में आएं, हम लोग को ये मिसन करना हैं यह मिसन एक पौप सीक्रट है, मनलब की किसी को पता नहीं चलना सी हम लोग किसी की मलब की खोच कर रहे हैं, भाई हम लोग की क्या है जाएंगे, तो इस टाइप का हम लोग को लगता है, की हम लोग की जादा गंदी वाली लगने बाली है क्या हिर साथ को यह मों कुछ दुब पता मतलभ है एक तुम हाई टेक का रहा है ठीक है एंड भाई ओके भाई तो ये वाला विलेज है भाई साव ये लोग कहां पर रहा है मतलब की मांट एबरेस्ट के नीचे मांट चिलियार्ड के नीचे यहाँ पर इतना जादा कबार पड़ा है ओ शिट ब्रो भाई एक सेकेंड यहां कोई दिख क्यो नहीं रहा है ओ भाई एक सेकेंड भाई वो क्या है ओ शिट पॉइज आकर हमें बाव पर क्या दिखाऊ से देखने के लिए जश्ट नेक्स्ट वाला वीडियो देखो जो कि दिख रहा होगा जल्दी से क्लिकर करके देखो कि माइकल को आखिर क्या मिला